Hello viewers, welcome to the Chenab Times. चलिए बात करते हैं COVID-19 का क्या इम्पैक्ट पड़ता है ग्लोबल इकोनॉमिक्स के ऊपर। ये एक ऐसा वायरस है जिस वायरस की वजह से ना कि सिर्फ ह्यूमन हेल्थ इफेक्ट होती है, बल्कि इसके साथ साथ ग्लोबल होल the global economics पे इम्पैक्ट पड़ता है। सबसे पहला इम्पैक्ट जो इसका पड़ता है, many people lost their jobs. और इसमें क्या आता है कि कई सारे लोग जो हैं जॉब्स छोड़ देते हैं और इनफॉर्मल सेक्टर जिसमें बैडली इफेक्ट होता है। इनफॉर्मल सेक्टर के साथ साथ कहीं ना कहीं एक ह्यूज सेटबैक है ग्लोबल इकोनॉमिक्स के ऊपर। दूसरा, कंजप्शनल स्लो डाउन। जब कंजप्शनल स्लो डाउन होते हैं किसी भी कैटेगरी में, अगर आप देखो कि कंजप्शनल स्लो डाउन की वजह से होल the import और एक्सपोर्ट जो हो जाता है वो कम हो जाता है, जिसकी वजह से कंजप्शनल स्लो डाउन जो है आते हैं और इसकी वजह से इम्पैक्ट जो पड़ता है वो होल ग्लोबल इकोनॉमिक्स के ऊपर पड़ता है। उसके बाद तीसरे पॉइंट की बात अगर करेंगे कि इसमें स्लगिश क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट, इसमें वो मूवमेंट आती है, इस मूवमेंट जो भी पीपल क्रॉस बॉर्डर या दूसरी कंट्रीज में जाते हैं उन पर रेस्ट्रिक्शन लगाई जाती हैं। रेस्ट्रिक्शन इसलिए लगाई जाती हैं ताकि इस वायरस को, ये वायरस ज़्यादा से ज़्यादा इस वायरस को स्प्रेड होने से रोका जाए। बट इसमें इफेक्ट किस पे पड़ता है, इसमें इम्पैक्ट जो पड़ता है वो पड़ता है टूरिज्म सेक्टर के ऊपर। और ये ऐसा सेक्टर है जो कि एक इकोनॉमिक्स की बैकबोन अगर कहा जाएगा तो टूरिज्म सेक्टर कहीं ना कहीं एक ग्रेट बैकबोन है इकोनॉमिक्स की। और जो पीपल मूवमेंट ट्रैवलर होते हैं, कई सारी कंट्रीज में ट्रैवल करते हैं, अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं in the form of tourism के ज़रिए, और उस पैसे में क्या होगी, गिरावट आ गई, रोक रुक गया, वो सिलसिला जो है वहीं पे रुक गया। और उसके बाद अगर बात करते हैं कि ऑयल, ऑयल की प्राइसेस में काफ़ी स्लो डाउन आ गया, लो डाउन हो गई ऑयल प्राइसेस। जो क्रूड ऑयल होता है, क्रूड ऑयल की भी प्राइसिंग काफ़ी कम हो गई। लेकिन जो कंट्रीज़, बात अगर करी जाए उन कंट्रीज़ की जो कि ऑयल को इंपोर्ट करती हैं, उनके लिए तो कहीं ना कहीं ये एक एडवांटेज था, क्योंकि ऑयल की प्राइसेस, ऑयल की डिमांड कम हो गई तो इंपोर्ट कंट्रीज़ जो कि जैसे कि इंडिया है, तो कहीं ना कहीं इसका एडवांटेज होना चाहिए था, प्राइसिंग कम होनी चाहिए थी, बट ऐसा नहीं किया गया। ऐसी प्राइस तो इंडिया में कम हुई नहीं। वो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी गवर्नमेंट की जिसने इस प्राइस को एक जेन्युइन रेट में ऑयल की प्राइस को थ्रू आउट the country में रखना था, बट ऐसा हुआ नहीं। उसके बाद अगर world trade health, world trade organisation की अगर बात की जाए, इनका कहना यह है कि चाइना जो कि बिगेस्ट एक्सपोर्टर है और सेकंड इंपोर्टर आती है मर्चेंडाइज में, वर्ल्ड की बिगेस्ट एक्सपोर्टर जो चाइना कंट्री आती है। और इसमें जो, जो भी इंडस्ट्रीज़ हैं, बात अगर की जाए फार्मास्यूटिकल्स की, बात अगर की जाए मेडिसिन्स की, मेडिसिन्स फार्मास्यूटिकल या टेक्निकल थिंग्स की या ऑटोमोटिव एरिया, ऑटोमोटिव जो भी टेक्निकल आता है इसमें, ये सब चीज़ें जो थी, होल जब लॉकडाउन हुआ तो इसकी वजह से एक्सपोर्ट तो हुआ नहीं, ऑलरेडी एक होल ग्लोबल चेन जिसकी वजह से impact impact whole global chain के ऊपर इम्पैक्ट पड़ा और एक्सपोर्ट कुछ हुआ नहीं, जिसकी वजह से होल ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर इम्पैक्ट पड़ा। और इसमें जो एडवांटेज अगर बेनिफिट में अगर देखा जाए तो इसमें जो इंडस्ट्री, जो फार्मास्यूटिकल या हेल्थ और हाइजीन वाली जो इंडस्ट्रीज थी, जो कंपनीज थी, कहीं ना कहीं इनको एक प्लस पॉइंट मिलता है, इनमें अपग्रेड मिलती है। बट होल ग्लोबल इकोनॉमी जो होती है डिवेस्टेट होती है इस COVID-19 की वजह से। And at the end conclusion में यही निकलता है कि एक सीवियर किस्म का डैमेज जो है ग्लोबल इकोनॉमिक्स के ऊपर हुआ है और हर एक नेशन, हर एक कंट्री जो है अभी ये कोशिश कर रही है इसकी इकोनॉमी को रिबिल्ड करने की और फर्दर इकोनॉमिक्स कोलैप्स को बचाने की। तो फिलहाल के लिए इतना ही, जुड़े रहे The Chenab Times के साथ। Thank you, धन्यवाद।